Hello students, आज इस वीडियो में हम chapter 7 भिन प्रशनावली 7.4 से question number 4 solve करेंगे question number 4 देखे, निम्न आकरितियों को देखे और भिनों के बीच में उचित चिन, ये बड़े का चिन है, बराबर या ये छोटे का चिन है, ये लिखिए तो देखे, यहां पर ये कुछ आकरितिया हमें दी गई है, तो देखे, जीरों से लेके एक तक ये एक इकाई है, इसी तरह ये भी यहां से लेके यहां तक एक इकाई है, फिर ये भी एक इकाई है, ये भी एक इकाई, ये भी एक इकाई, और ये भी इकाई, इस तरह से सारे आप देखिए यहां पर एक इकाई को दो बराबर भागों में बाटा गया है और इसमें एक इकाई को एक दो तीन तीन बराबर भागों में बाटा गया है और इसमें एक इकाई को एक दो तीन चार चार बराबर भागों में बाटा गया है हुआ है अब देखें यहां पर हमें यह कुछ भिन दी गई है हमें इनके बीच में छोटे या बड़े का या बरापर का निशान लगाना है तो एक पार देखें भिन दी गई है एक पटे छे और एक पटे तीन तो यहां आकरिती में देखिए एक पटे छे ये है ठीक है और ए एक बटे तीन ये है तो हम पहले वाला देखेंगे हम एक बटे छे देखेंगे कि एक बटे छे एक बटे तीन से बड़ा है या चोटा है तो देखें एक बटे छे एक बटे तीन के बाई तरफ आ रहा है ठीक है एक बटे छे एक बटे तीन के बाई तरफ आ रहा है और हमने सं क्या है बाई तरफ आती है वो छोटी होती है तो यानि एक बटे छे एक बटे तीन से छोटा है क्योंकि एक बटे छे एक बटे तीन के बाई तरफ आ रहा है तो एक बटे छे छोटा है एक बटे तीन से भी पार देखें भिन दी गई है तीन बटे चार और दो बटे छे तो आकृती में देखिए तीन बटे चार ये है और दो बटे छे ये है तो हम पहले वाला देखेंगे हम तीन बटे चार देखेंगे कि तीन बटे चार दो बटे छे से बड़ा है या छोटा है तो देखिए तीन बटे चार ये है ठीक है और दो बटे छे ये ह तो जो 3 बटे 4 है, वो 2 बटे 6 के दाई तरफ है, ठीक है, तो हमने संख्या रेखा पर पड़ा है, कि जो संख्याई दाई तरफ होती है, वो बड़ी होती है, तो जो 3 बटे 4 है, वो 2 बटे 6 से बड़ा होगा, क्योंकि 3 बटे 4, 2 बटे 6 के दाई तरफ आ रहा है, तो 3 बटे 4 चार बड़ा है दो बटे छे से सी पार देखे भिंदी गई है दो बटे तीन और दो बटे चार तो देखे उपर आकरती में दो बटे चार ये है और दो बटे तीन ये है तो हम पहले वाला देखेंगे हम दो बटे तीन देखेंगे कि दो बटे तीन दो बटे चार से छोटा है क्योंकि 2 बटे 3, 2 बटे 4 के दाई तरफ आ रहा है तो 2 बटे 3 बड़ा है 2 बटे 4 से D पार देखें भिन दी गई है 6 बटे 6 और 3 बटे 3 तो देखें 6 को 6 से भाग देंगे तो क्या आएगा एक आएगा, ठीक है 3 को 3 से भाग देंगे तो क्या आएगा एक तो यहां भी एक और यहां भी एक तो एक और एक यह तो बराबर हो गए तो छे बटे छे बराबर है तीन बटे तीन के यह पार देखें भिन दी गई है पांच बटे छे और पांच बटे पांच तो आकृती में देखिए पांच बटे 6 ये है और पांच बटे 5 ये है तो हम पहले वाला देखेंगे हम पांच बटे 6 देखेंगे कि पांच बटे 6 पांच बटे 5 से बड़ा है या चोटा है तो देखिए पांच बटे 6 ये है और पांच बटे 5 ये है तो जो पांच बटे 6 है वो पाँच बटे पाँच के बाई तरफ आ रहा है तो हमने पढ़ा है कि संख्या रेखा पर जो संख्याएं बाई तरफ होती है वो छोटी होती है तो पाँच बटे छे पाँच बटे पाँच से छोटा है तो प्लीस लाइक शेर और सब्सक्राइब थैंक यू